कि यार मुझे रुडर लग रहा है अगर वाकि में कोई आत्मा हुई तो आत्मा के साथ अंताक्षिरी खेलेंगे मजाक मत कर यार अगर सच मुच में आत्मा हुई तो उससे नबटने का तरीका ढूलनेंगे मेरे भाई तू टेंशन मतले मगर कैसे अब यार जब आत्मा आगी ना तो आइडिया अपने आप दमाग में आ जाएगा चलते नहीं नहीं मैंने जाओंगा तुझे डर लग रहा है डर पोख मैं डर पोग नहीं हो हां तो चल अंदर देखते हैं कि तू टरपोग है के नहीं आजा क्या हो गया तू तो बोल रहा था कि तुझे डर नहीं लगता तो चल ठीक है कि अ जलना यार कितना सननाठा है यहां पर ₹शosity डर पोग तू बाद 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 पर नहीं दर ना चूड़ दे यह साइलम था सोच एक जमाने में कितनी लोग रते हूं गए यह वह वासतू नहीं किसी के सीड़िया चाड़ने की आवाज अरे हा यार, आवास तो मुझे भी आ रही है मगर यार, कोई नजर नहीं आ रहा आप तो मुझे भी डर लग रहा है यार ये आवास तो बढ़ती है जा रही है कहीं ये आवास हमारी तरफ तो नहीं आ रही वो, वो देखो कौन है गोतम क्या हुआ अमिर को? विनित भाया, कल रात हम जो वन्राज नगर में पुराना मांसिक चिस्सा केंदर हैं, महा गाय थे वन्राज नगर के मांसिक चिस्सा केंदर जहां तक मेरी जान कर यह तो बंद पढ़ाओ तुम लोग क्या करने गए थे वहाँ हमने कुछ दोस्तों शर्ट लगाई थी कि वहाँ पर हम एक रात गुजार सकते हैं कितनी बार समझा है तुम लोगों को ये बेकार की शर्टे मत लगाया करो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो सब तुम लोगों के अलावा कोई और भी था वहाँ पर हां भी देखने के लिए ओपर जा रहे थे तो किसीने अमित को धका दे दिया भूथ भूथ था वहाँ लगता है लोग सच क्या देहिए कि उस जगह भूथों का डेरा है भूथ नहीं होता है ये बूदवूद आत्मा वात्मा कुछ नहीं होता है, ये सब तुम्हारे दोस्तों का प्लाइन होगा, तुम्हें डराने के लिए ताकि तुम्हों लोग शर्थ हार जाओ। नहीं भीया, ये उन लोगों का काम नहीं है, जरूर कुछ और ही धावापर कुछ और? तुम्हार कजिन गौतम, अब तबियत कैसी है उसकी? सर, मेरा कजिन तो ठीक है लेकिन उसका दोस्त अमेद बहुत तरह हुआ है लगता है कि कर रात के सदमी ने बहुत कहरा आसर चोड़ा है उसके दिमाग पर मैंने तुम्हें उसे कुछ कहना चाहिए था इसे उटपटंग शर्थे लगाते हैं ये बच्चे आजकर आजकर के बच्चे, सुन्ते कहा है, सर सर मेरी मदद कीजे, सर सर प्लीज मेरी मदद कीजे एक मिनिट आईए बैठी बैठी पार्णी लेकर ओ बताइए, क्या नाम है अपका सर, मैं जूही हूँ मेरे पति राहु, सर फल से गायब सर उनका फोन भी नहीं लग रागा सर पताझ नहीं कहां चले गआया सर पली बीजे अचा, आपके पती राहुल कल शाम से गायब है जी, सर कोई फोन वोन आया था उनके बारे में किसे ने फोन किया था? नहीं, कोई फोन नहीं आया. अच्छा, उनके बास मोबाइल फोन तो होगा ना? जी. ज़रा उनका नंबर दीजे. सर, 164402787. लगा. अच्छा, आखरे बार कब बात हुई थी? तुमारी अपने पती राहूल के साथ? सर, कल जब वो ओफिस में से तम मेरी बात हुई थी, सर. उसके बाद वो घरी नहीं आया. राहूल जी, काम कहा करते हैं? सर, टिस्टो नाम के एक एड एजनसी में. अच्छा, टिस्टो एड एजनसी में. जी, सर. देखिया, बिल्कुई गबराईये, मत. आपके पती को आम डूण निकालेंगे. तांकियो, थांकियो समार. सर, सर, मुबाइल कमफनी से राहूल के मुबाइल का लोकेशन पता चल गया है. कहा पर है? सर, उसका मुबाइल वनराजनगर इलागे के एक पुराने बंद पड़े असाइलम में है. वनराजनगर के असाइलम में? सर, कल रात को गौतम और अमित भी वहीं गाय थे. गौतम और अमित? दोनों भी वन्राजनगर के बंद पुड़े असाइलम में जये थे कल रात और इस जुही का पती राहुरी उसके फोन का आखरी लोकेशन भी वन्राजनगर ही था इस सारा चक्कर क्या है वन्राजनगर असाइलम कैसी जंगह है यह यह राहुल हम यहीं पर मिलेगा उसका फोन आखरी बार यहीं पर ट्रेस हुआ है इसी बंद असाइलम में जूढ़ना होगा फ्रेडी तुम इस सरफ जाओ पंकच इधार मुह बंद देखा करो जाओ जन्री बिली इस सरफ जा मैं उद्धर चाहता हूँ हाँ संबल के हमेशा गलत जगह पे मुझे ही लेके जाते हैं निखिल भी था उससे भी ले जा सकते थे वगर नहीं होक्षिट पे मुझे ही बेटना पड़ता है सरफ, सरफ, जन्दीशी आइए, सरफ, यहाँ पे कुई यहले क्या कर रहा? क्या हुआ? सरफ, मैंने यहाँ पे किसी आद्मी के परच्छाई देखिए, सरफ परच्छाई देखिए चुप परच्छाई देखिए चलो देखते है कौन है इदा, कोई नहीं कही यह राहुल तो नहीं फोटो दिखा उसके पत्ति नहीं दिया हुआ कही राहुल ही तो है सर, कितनी बेहरहमी से इसकी गर्दन मरोडी है जिसने भी किया है ना, कोई ताकत वर इंसान है मुझे जो लग रहा है, वो अगर मैं बोलूँगा तो अपर परचाही वाल आदमी वही खुनी है, वही खुनी है सर, हाँ यह देखे सर यह राहुल खा हो सकता कैमरा? सर, अगर राहुल इस कैमरे से शूटिंग कर रहा था तो हो सकता है इस खुनी की रिकाउडिंग भी हो गई हो इसमें चेक करो तो दर्वाजा बंध होनी की आवाज है सकम तब कोई तो है यहाँ देखते है देखो कहां से आवाज आ रही है सर, यहाँ पर लाइट चल रही है लगता है कोई रहता है यहाँ हाँ देख एए उठो कौन हो तुम? यहाँ क्या कर रहे हो मैं यही रहता हूँ बीबी मर चुकी है बेटों ने मुझे घर से निकाल दिया मैं भीक माग कर अपनी पेट के आग बुजाता हूँ आपके बीटों ने आपको घर से बाहर निकाल दिया? शरमानी ची उने यहाँ पर एक खून हुआ है खून यहाँ इस विल्लिंग में क्या तुमने उखून होते हुए देखा या पर उसके बारे में खुछ जानते हो? कल मैंने कुछ लोगों का सोर सराबा सुना सोर शराबा? हाँ, कल कुछ लोग दारूपी के सोर सराबा कर रहे थे मुझे लगा, दारूपी के ये लोगों मस्ती कर रहे इसलिए मैंने ध्यान नहीं दिया चै, यहाँ पर कोई लड़की आती रहती है लड़की? वो मरी हुए लड़की नर्स नर्स? नर्स है वो? हाँ, वो खून की प्यासी है वो अपना बदला लेने के लिए चारों तरफ भड़कते फिरती है खून की प्यासी है? आत्मा रेड़ी सर, आत्मा कौन हो सकता है ये ताकत और इंसान जिसने इतनी बेरहमी से राहुल को उमा रहा है सर, पुटेज रेड़ी है देखा पॉस करो, पॉस करो जिसकी भी परचाई है, उससे सिर पर भी कुछ पहना आए टोपी जैसे नर्सिस के सिर पर जैसे वो टोपी होती है उस तरह का सर, वो भुजड़र्ग आदमी भी तो बता राथा था ना, के असायलम में एक नर्स आती ज़र आगेप लेकरो सर सर, राहुल किसी से बात कर रहा है हाँ, ये राहुल किसी से बात कर रहा हमगर किस से और क्या कह रहा है निखे लिए आवा जरा साफ करो अच्छी तरह से, पता तो चले, यह राउल कह क्या रहा है और हुआ क्या है वहाँ पर? सर, अबंग अच्छ, क्या पता चला है? सर, उस पुराने मानसिक चिकित साख केंद्र, असाइलम का पूरा इतिहास पता चल गया है क्या ही क्या से? आज से 13 साल पहले, साल 2000 में, वहाँ पर एक पेशन ने एक नर्स का खूण कर दिया था तबसे लोगों में अफ़ा पहल गई है कि उस नर्स की आत्मा उस असाइलम में भटा करी है यह बात है नर्स की आत्मा, तबसे नर्स की आत्मा नहीं कोई और यह नड़की जो यह नर्स की टोपी पहन कर गूम रही है उस नर्स की आत्मा का फाइदा उठाने के लिए सर आवाज साफ हो गई है सर राहूल की आवाज तो साफ हो गई है लेकिन वो किसे बात करा समझ में नहीं आ रहा है कोई बात नहीं राहूल की आवाज सुनते महेश तो महेश राहूल ने किसी महेश का नाम लिया है इसका मतलब है राहूल उस महेश के साथ बात कर रहा है इस वीडियो में सर कहीं राहूल को इस महेश ने तो नहीं मारा दो सकता है महेश राहूल के आवाज सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे महेश को देखकर राहूल चौप गया इसका मतलब है राहूल और महेश एक दूसरे को जानते थे राहूल के ओफिस में जा कर देखना होगा कि है कौन यह महेश जी कहिए किस से मिलना आपको आप को ने? जी मैं इस एड इजनसी करेटिव हैड हुग हम लोग CID से हैं आपके ओफिस में राहूल काम करता था उसके बारे में कुछ पुछ आच करने हैं राहूल हमारे लिए एड फिल्में बनाया करता था सबसे काबिल एड दिरेक्टर था वो तिक बड़ गलत हुआ उसके साथ पसे आप लों क्या पूसना चाहते हैं देखिए अक्सर इंसान के दुष्मनों की गिंती उसकी कामयावी की सीडियों की तरह बढ़ती जाती अब हमें ये बताइए कि इस ओफिस में राहूल का कोई दुष्मन था क्या कोई ऐसा था जो उसकी कामयावी से जलता था कौन महेश कौन महेश कौन महेश कौन महीश का मोयाध इस आडिजन्सि में माषण का अनम काम करता का बहुं हिंसे लाहूल के मुझ से कभ़ी मैष का नामसे जी कभी नहीं आप है कि हम देख सकते हैं जया आए मैआ पको दिखाता आरा है चरह हो पार्श ने को भणाट कर के यह परिशान था क्या जी आप इसले कुछ महने से वह काफी चुटियां लेने लगा था मैंने में चार पांच चुटिया तो ले लेता था और यह तो पता नहीं मैंने कहीं पार जानना चाहा लेकिन हर बार बात को टाल गया उसने कभी मुझे ठीक ठाक जवाब नहीं दिया ज अब पता तक नहीं उसकता है सर यह अपनी ही किसी शूटिंग के सिल्सिले में उसमांसिक चिकित साले गया मगर उसने हमें किसी भी बात की भनक तक लगने नहीं थी बनक लगने देता कैसे अगर आप लोग को पता चलता के राहूल खुद का प्रड़क्शन हास खोल के राहूल की परस्नल अपॉइंटमेंट डायरी देखते हैं आकरी बार किस से मिला था यह राहूल आयोसी यह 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 किया हो सकता है यह तुमारे किसी क्लाइंट की कंपणी का नाम तो नहीं जी नहीं हमारे किसी क्लाइंट की कंपणी का नाम आयोसी नहीं है चलो इस राहूल ये आयो CPA यो आयो सी का तो मुझे बता नहीं कि मेश तो राहुल सर का अशिसंट था मेश which to就 राहुल का सिसंता है को लेशाराइस मेशजा सर राहूल सर यंः निकाल दिया निकाल दिया लेकिन क्यो सर میں पे उने ब DAVID तो रंशी का थी काईसी शूटिंग? जर्ण सर राहूल सर डॉक्युमेंटरी फिल्म पे काम कर रहे थे वे ऐसी डरावनी जा जाकर शूट कर थे जाए लगता था कि आत्मा होंगी आत्माँ पे डॉक्युमेंटरी? और किसके लिए बना रहे थे यह फिल्म? सर रसी डॉक्युमेंटरी फिल्मों को साराने वाले बहुत लोग हैं मगर उसी जगे पे शूटिंग करने की क्या वज़े थी? सर महिश के कहने पर तो महिश का हाथ भी है इसमें महिश एक दिन वहां से कुछ फोटेज शूट कर लाया था जिन्हें देखकर राहूल सर को लगा कि वहाँ ज़रूरा आत्मा है क्या हम वो फोटेज देख सकते हैं? जी, सर. सर. क्या, पड़ुट पॉस करो. इसमें में लड़की? जरह जूम करो, इसमें. जी, सर्चिन. काच में लड़की का चेरा साफ नजरा आ रहा है. रहूल के वीडियो रेकॉर्डिंग में भी लड़की दीखिती ना? आज, सर. लगत्ता है, यह लड़की महेस से मिली विए. और इन दोनोंने मिल के रहूल का खुणकिया है. अब इन सारे सवालों का जवाब असमानसिक चिकित सालह से ही मिलेगा. वह खुणी यहां आएगा जरूर. सर, आप इतना यकीन के साथ कैसे कह सकते को यहां पर फिर आएगा? वह इसलिए, पंकज, क्योंकि वह खुणी यहां दो बार पहले भी आ चुका है. एक बार राहुल कुमार ने और दूसरी बार जब आमेत और कौतम यहां आये थे. और उसके बार-बार यहां आने की एक ही वज़ा हो सकती है. कोई तो ऐसा सुबूत जरूर है, जिसे वह ढूनकर चिपाना या तो मिटाना चाहता है. अगर अब तक उसके हाथ वह सबूत नहीं लगा, तो वह यहां फिर से आएगा. सबूत मिटाने. यह देखिए, खूनकी पैसी नर्स. अब इसकी प्यास जेल में ही पुझेगी. यह मेन हॉल बेगी है, चलो. अनित, आभी अभी तो इधर थी, कहां गई? यह तो उसी आगमी के आवाज है, जो यहां रहता है. उपर चलो. उपर. किसने किया यह? उसी इंद्रस के आत्माने. मुझे छोड़ेगी. बार डालेगी मुझे. तोई आत्मा वात्मा नहीं है. किसी का सोचावा खेल है, और आज उसके खेल को बिगाल के रहेंगे. अंकच, इनको बाहर लेजा. जनीत, इस कमरे की अच्छी तरह तलाशील. कोई तो वज़ा होगी, कि वह खोनी इस बुज़र्गादमी को मारना चाहता है. पिसावा. सर्, यह देखिए, यह लिफाफा यहां पर खावाटा है. इस पर राहूल का नाम लिखावा है. राहूल का नाम? यह लिफाफा आयोसी लाब दे भेजा है. एक मिनट. राहूल की डाइरी में आयोसी लाब के साथ अपॉइंटमेंट के बारे में लिखा था ना? सर्, कहीं यह खुनी इस लिफाफे को ढूनने तो यहां बार बार नहीं आता? देखने, इस के अंदर क्या है? वाट? एक लड़की की हटी के टुकड़े की फॉरेंसिक रिपोर्ट? अब यह क्या नहीं पहली है? एक लड़की की हटी की फॉरेंसिक रिपोर्ट? इस बुज़ग आदमी के कमरे में क्या कर रहे है? सर कहीं है रिपोर्ट इसे राहुल की लाश के पास तो नहीं मिली? और यह उठाकर उसे यहां ले आया? वह सकता है वनीथ या फिर ऐसा भी हो सकता है कि राहुल ने मरने से पहले यह लिफाफा आकर इस कमरे में चुपा दिया उस समय जब यह बुज़ग आदमी इस कमरे में नहीं थे शायद ऐसे ही वह होगा सर वरना पूस्ताज करने के बाद यह आदमी हमें इस लिफाफे के बारे में जरूर बताता लेकिन इसने कुछ नहीं बताया हावनीत यह बात भी है आयो सी लैब से हडडी का टुक्टा साडूनके साब को मेज़ता सर दर्वाजा तोड़ दूँ अरे थोड़ी देर तो रुको देया सर किसी को भी कम से कम तो मिनिट का समय तो देतेगी वो सकता है कोई खाना खा रहा हो बातरूम में हो लेकिन तुम दर्वाजा देख CE स्वार हो जाता भी तोड़दू सरी सर वो द्यासर की तिनी कहानिया थी सुनी है दर्वजा तोड़ने वाली कि दर्वजा देख थी बस यह क्या वो क्या देखावो जाता हम असर काबो कर्मा सेला अपनी कला दिखाव सब्सक्राइब, पंगे सब्सक्राइब, तोड़ने के खुशी देगी चेहरे पे, घर तो पूरी तरह से खाली है, देखो अची तरह से, क्या मिलता है, सर, कहीं राउल का खून करके, मैश 9-11 तो नहीं हो गया, बज़ के जाएगा का, इसी घर में कुछ ऐसा सुराग धून न सर, मैशी कबड में से ये बैग, ये ट्राइपॉड और ये स्टिल कैमरा मिला है, कहीं ये वही समान तो नहीं जो राउल के ओफिस से चोरी हुआ था, वासल लगता है वही समान है ये, और इसी समान की वज़ा से, राउल ने मायश को ओफिस से निकाल दिया सर यह देखिए यह लड़की की फोटो मिली है और पीछे इसका नाम लिखा है मदुमिता ओ माइगाड यह तो वही लड़की है जिसे हमने असाइलम की फोटेज में तेखा था मतब सर राहूल में जिसे डॉकुमेंटरी की फोटेज शूट की थी वागल खाने में आत्मा और अगयरा की वो सारा फोटेज जूटा था सर, मदुमिता और महेश ने दोनोंने मिलकर यह खिचडी पकाई है लगता तो ऐसे ही मदुमिता की नमबर ट्राए करके देखते हैं फोन तु बंदा रहा है इस महेश का पता लगाना होगा क्सी भी हाल में एक बार यह मदुमिता हाथ लगजाए न تمहें तो महेश तो खुद बखोद हमारे हाथ लगजाएगा महेश और मदुमिता यह महेश और मदवेता इन दोनों को जल्दी से जल्दी ढूड़ना होगा मिलने चाहिए ही हमें और फिर उस लड़की के बारे में क्या पता चला जिसके हट्डी के टुकडे की जांच राउन ने इस आयो सी लाब में से करवाई थी नहीं सर अब तक तो कुछ पता नहीं चला है सर इसी रिपोर्ट को चुराने के लिए वो खुणी शायद असाइलम गया होगा मगर उसके हाथ नहीं आई अ उसे क्या पता यह रिपोर्ट हमारे हाथ में है इस खुणी को यह नहीं मालूम कि CID वालों के लिए एक तिन की भर का सुराग भी काफी है उस तक पहुचने के लिए सर इस महेश नहीं रहूल का खून किया होगा घर पे मिला नहीं और उसका फोन भी बंदा रहा है यह रहूल घर पे नहीं मिला और उसका फोन भी बंदा रहा है और मदुमिता का भी तो फोन बंदा रहा है, काम करो, इस राहून ने जहाँ जहाँ पर जाके अपने डॉक्यूमेंटरी की शूटिंग किये न, वाम आ जाओ, और पता लगा, देखो, देखो कहाँ पर वो हंडी का टुकड़ा मिलाता उसे, सरीय रापहला लागा, जी, कहिए, आपको किस से मिला है, हम लोग C.I.D. से, आप से कुछ बात करनी थे, मुझ से, किस बारे में, उस डॉक्यूमेंटरी फिल्म के बारे में, जो राहूल आपके घर पर शूट कर रहा था, ओ, उसके बारे में, अपसर इस घर की छट से कुछ अजीब अजीब सी आव मले में, बिल्ली की आत्मा भटकती रहती है, बिल्ली की आत्मा? जिस है, अभी पिछले साल की बाद, एक बिल्ली ट्रक के नीचे आ गई थी, तब से उस बिल्ली की रोने की आवाज, पुरे मोहले वालों को सुनाई देती है, वाई सब ये आत्मा वात्मा कुछ नहीं होती और उपर से बिल्ली की आत्मा, ये जब आपका भाहम है. अमावस की रात को मैंने सामने वाले गर की चत पे एक आत्मा को टहलते हुए देखा, बहुत ही भाहरणग लग रहे थी हूँ. अमावस की रात में तो वैसे भी रौश्णी बहुत काम होती है, आपने किसी आत्मा को नहीं, बलकि आदमी को ठैलते हुए देखा हुगा हुगा, अभी तक कहीं भी कुछ भी ठोस नहीं मिल पा रहा है, ये बात तो है पंकश, इसी बात को तो गुछ सा मुझे भी आ रहा है, आज के जमाने में भी लोग अन्द विश्वास पे तना यकिन करते हैं, सुराकरी घर सुमित का और उसकी पत्नी उदिता का बचा, सुमित और उसकी पत्नी उदिता का, आज सर, क्या, मधुमिता का फोन ट्रेच हो गया, इसी अरिया में, सर ये तो बहुत अच्छी काबर है फिर तो इस महेश तक हम आसानी से पहुँच सकते हैं, ओके सर, हम लोग वहाँ पहुँच रहे हैं, यही पर ट्रेस हुआ था मधुमिता का में भाइल, अरवास तो खुला हुआ है, तब शुक निक आवास, सर कही मधुमिता, यह तो मधुमिता है, सर आवला खोन करने के ब यह तो रहे हैं, कौन है आप लोग? और यहां पर क्या कर रहे हैं? अच्छा किया जो आप खुदी चले आए, गिर अफ्तार होने के लिए, दो तो खून की हैं आपने? एक मिनट, एक मिनट, यहां पर कोई खोन नहीं हुआ है, शूटिंग जल रही है, मधुमिता, बताओ इने, मधुमिता! यह सर्, तुम फिर से शॉट में सो गी थी? और यहां पर हम पमीशा लेके शूट कर रहे हैं? हमें सब कुछ पता है, कि तुमने क्या किया है? सब कुछ? यहां, सब कुछ. यह डॉक्यूमेंटरी शूट करने के बहाने, यह जो अंद विश्वास फैला रहे हैं ना तुम? सब कुछ मालूम है मैं, कि उस पागल खाने में शूटिंग भी तुम ही ने की थी. मगर सर... और अब यह भी पता है, कि रहूल का खून तुमने किया है, तुमने! यह सब जूट है? सब बक्वास हैं सब? सारी बक्वास, ब्यूरो में समझ में आ जाएगी. मैं, मिस्टर सुमित. मैं, मेरे नाम सुमित. आप लोग मेरे वैंक से लोण के सिल्सिली में आया है? यह नहीं, लोण वोण कुछ नहीं, हम लोग CID से. CID? कौन सुमित? कोई नहीं, तुम बिस्तर से उटके क्यो आ गई? मैं, डॉक्टर ने तुम्हे आराम करने के लिए काहा है. पानी चाहिए था. तो मुझे बुला लिया हुता ना, मैं दिया देता. चलो, आराम करो. चलो, चलो. हाँ, समल के. जाओ, आराम करो. सुरी, दरसल मेरी वाइफ की तभियत कुछ ठीक नहीं है. क्या हुआ है? कुछ खास बिमारी नहीं है. आयाम की कमी है. इसलिए थोड़ी कमज़ी है. डॉक्टर ने दवाई दी है. कुछी दुनों में ठीक हो जाएंगी. लेकिन, सिर, सियाडी वाले यहां, यहां तो सब ठीक है. मिस्टर सुमित, कुछ हफ्तों पहले एक राहूल कुमार ने आपके गर में डॉकुमेंटरी शूट की थी. यह पता लगाने के लिए कि आपके गर में आत्माए हैं या नहीं? ओ, उस डॉकुमेंटरी के सिलसिले में आप लोग यहां हैं? जी हां, तुम आपको बता दे हैं के मिस्टर राहूल का खुण हो गया है. वाट? राहूल का खुण हो गया? कैसे किसने किया यह सब? बस उसी की इंक्वाइरी चल रही है, उसी का पता लगा रहे हैं हम लोग. सुमित, आप काफी पड़े लिखे आदमी हैं, फिर भी आप भूत प्रित पे यकीन करते हैं? सर, किसी के पड़े लिखे होने या ना होने से कोई फार्क नहीं पड़ता. वैसे मुझे पुरा विश्वास है कि आत्मा है नहीं होती. इसलिए तो राहूल को बलाया था यहां, ताकि वो इस घर को शूट करें और उदीता का वैहम दूर हो. वैहम? कैसा वैहम? उदीता को अकसर इस घर में अकेले में आवाजे सुनाए देती हैं. और उसे लगता है कि इस घर में कोई आत्मा है जो डेरा डाले बैठी है. तो इसलिए आपने राहूल से कहा कि यहां कर शूटिंग करें और पता लगा यहां आत्मा है या नहीं? और जैसा के मेरा विश्वास था, इस घर में कोई आत्मा आत्मा नहीं निकली. विशे सुमे, तो आपको इतराज नहों तो हम आपकी घर की तलाशी ले सकते हैं? सर, दरहसल मेरी एक इंपॉर्ड़न्ट मेटिंग है. मैं अल्योड़ी लेट ही चुका हूँ. इस फोटो में आपकी आपकी वाइफ के अलावा यह यह नहा है, जी यहां पेइंगेश के तोर पर रहते थी. काफी दोस्ती लगती है आपकी वाइफ की और नहा के बीच में? आपने ठीक पहचाना. नहा और उदिता अच्छे दोस्ते थे. इन फैक्ट सेप्टमर 2012 में जब नहा मुंबे में हमारे यहां रहने आई उसके बाद नहा और उदिता में दोस्ती और गहरी होगी. वैसे सर आपको किस चीज की दलाश है? कोई ऐसा सुराग जिससे जिस केस की तह तक हम लोग पहुंच सकें. लेकिन सर आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि वो सुराग मेरे घर पे मिलेगा? नहीं, जिन जिन गरों में राहूल ने शूटिंग की है, हम सब जगह जा रहे हैं. सिर्फ आपके घर में नहीं है, सभी जगह पे जा रहे हैं हम लोग. यह आपके घर में तैखाना? यह जी सर, लेकिन वहां कोई खास सामान नहीं है, पुराना फरनेचर वागरा? मैं देखना जाओंगे. सर, तैखाना काफी दिनों से साफ नहीं किया है, मकड़े के जाले वगर होंगे, आपके कपड़े गंदे हो जाएंगे. प्रपड़ों के चिंता मत कीजिए, आप ज़रा लाइट जलाएए. जी. सर, पुरे गर की अच्छी तरह से तलाशी लिए, कोई खास फुराग मिला नहीं? मैंने का था ना, सर, आपकी मतलब की कोई चीज़ा नहीं मिलेगी. चीक है समिझ जी, अभी तो हम लोग जा रहे हैं, लेकिन जोरत पड़ी तो आपको दुबारा परशान करेंगे. सर, आप बेवज़ा हम पर शक कर रहे हैं, हमने राहूल का खुन नहीं किया. हर खुनी यही कहता है, कि उसने खुन नहीं किया. रहूल का क्यामेरा तुम नहीं चुराया, उसका बाकी का सामान भी तुम नहीं चुराया, है न? चुराया नहीं था सार, बिना काई खुछ समय के लिए इस्तमाल किया था, यह डॉक्यमेंटरी फिल्म शूट करनी थी. और इसलिए रहूल नहीं तुम्हें नोकरी से निकाल दिया, आप डमलय उसके जान लिगता मैंया, खुलाया थी शूटी से लिया मैं उसकी जान क्यू लूँगा, वोया था, और नोकरी से निकाल दिया हो तुम्हें चुटी सी वज़े लगती है, यह तो बहुत बधी वज समझे, हमारे लिए तो ये बहुत बड़ी वचे है अद्वम अदूमिता, उमारा क्या कहना है? सर मुझे इसम में क्यो फसाया जा रहा है सर कोई फसा नहीं ना है तुम्हें आपर, समझे सर देखिये, मैं तो सिर्फ एक एक्ट्रेस हूँ मुझे जो भी किरदार मिलता है, मैं बस पूरी इमानदारी से उसे निभाती हूँ, सर यह तो बड़ी इमानदारी से अपना किरदार निभाती है इतनी इमानदारी से इसे पता ही नहीं चलता वह कौन सा किरदार निभा रही है और किस लिए है ना जो अनते इस लिफाफे में क्या है? नहीं, क्या है? इस लिफाफे में उस लड़की की हड़ी की डियने रिपोर्ट है जो राहूल ने लेब में बेची थी हड़ी की डियने रिपोर्ट? हाँ हड़ी की तो बताओ, राहूल के अलावा और किस की जान लिये तुमने, वो लड़की कौन थी, जिसे मारा तुमने मैंने किसी की जान नहीं ली, आप मेरा यकीन क्यों नहीं करते तो फिर वन राजनगर क्यों गए थे, असाइलम में, राहूल के पीछे पीछे हां? उसे ढराने के लिए, पर वो सब मजग था, सिर्फ मजग, हां मैं राहूल से बदला रेना चाहदा था लेकिन उसे ढरा का उसे मार का नहीं अच्छा अच्छा और दराने के लिए तुम मदूमिता को लेकर गए थे ना, नर्स की आत्मा बना कर है ना नर्स कि आत्मा ? भिल्कुल नहीं सर्, महेज के साथ इससे पहले मै ने सिर्फ एक फी बार श्रूटिंग की थी और उसमें मैं नर्स नहीं वहनी थी सर् हाँ सर, तकर आल मैं अकेले ही गया था मिरसाथ कोई नहीं था अकेले गया था, मतलब कि वो पर्चाही नहीं थी, वो आत्मा असली थी सर, भंकाज, अगर तुम अकेले गये थे, तो पर तुम का थी, पच्चीस परवरी की रात को, बताओ, मैं अपनी सहली की शादी में गई थी सर, आप चाहे तो निशा से पूछ सकते हैं, तो हम पूछी पूछी लेंगे, उरी पूछ ताज करेंगे, अम तुम दोनों के बारे में, फिलाल तो तुम्हे जाने दे रहा हूं मैं, लेकि नेक बात याद रखना, अगर जरूरत पड़े, तो तुम दोनों को फिर से आना पड़ेगा यहां पार, समझे, जा सकते हो, तैंक यू सर, ज गुत्थी तो और भी जादा उलस्ती जा रहे है, अगर वो परच्छाएंस मधुमीतागी नहीं थी, तो फिर केसके थी? पता चल जाएगा, विनेद, वो परच्छाएंस किसकी थी, पता चल जाएगा, यह गुत्ती अब धीरे-धीरे, सुलच्ती जा रहे है यह गुत्ती, सर, इसका मतलब इस केस में कोई और भी लड़की शामिल है, वो सकता है, हमारे फोरिंसी के लिए अपका रिपोर्ट कहा ह यह सर, यह सर, यह देखो, साणुंखी का रिपोर्ट, हडडी पर, जिंक ऑपसाइड के ट्रेसिज मिले थे, जिंक ऑपसाइड तो, रैट पॉईजन में, चुहे मारनी के दावाओं में इस्तमाल किया जाता है, तरह याद करके बता, जब तुम लोग उन चार गुएगा, पुष्टाज करने के लिए गयते, जहाँ पर राउन ने अपनी डॉक्यमेंटी की शूटिंग की थी, तो वहाँ पर तुमें कोई रैट पॉईजन, दिखा, तरह याद कर अच्छी तरह से, चुहे मारनी की दवाई, यादा है सर, कि यह सुमित और उधिता के घर के तैखा यह सुमित और उधिता ज़रूर कुछ ना कुछ चुपा रहे हैं हमसे, सुमित और उधिता के इंटेव्य में एक बाद गौर करने वाली है सचिन, ओके सर, जैसे उधिता ने ने नाम लिया, सुमित परेशान हो गया, सर लगा तो मुझे भी आसा ही था, लेकिन यह तो उध अधिता की सहेली है न, उसके घर पर रहने के लिए गई थी तो अफर सुमित उसे लेके परेशान क्यों होगा? कुछ तो है सचिन, जो ठीक नहीं है, यह ने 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 घर रहने आए थी और फिर अचानक गाइब होगी अशर कुछ तो ऐसा है जो अब तक पता नहीं च किससे मिलना है? हम लोग CID से. नेहा से मिलने आएं. CID से? यहा, CID. मतलब नेहा का पता चल गया? पता चल गया मतलब? हम लोग नेहा सही मिलने आए. मुझे लगा आपको मेरे बच्चे मिल गए. कहा है नेहा? पता नहीं, एक मेना हो गया लापता है, ना कोई फोन, ना कोई खबर, भगवान जाने मेरी बेटी किस हाल में होगे आप बिल्कुल फिकर मत कीजिए, आपकी बेटी नहा को हम लोग टूंड निका लेंगे अच्छे ये बताईए किसी ने फोन किया था आपको, वो सकता है आपकी बेटी को किसी ने अगवा किया, कोई फोन आया था? माजी कही है ऐसा तो नहीं कि नेहा अपनी मरजी से घर छोड़ के चली गई है अरी कैसी बाते कर रहे हैं आप, दुनिया के ऐसी कौन से बेटी होगी जो अपने मा को इस तरह छोड़ के जाएगी वो भी भी बिना बता है माजी अगर आपको एतराज ना हो तो हम नेहा के कमरे की तलाशी ले सकते हैं शायद उसके कमरे से इसा कुछ मिल जाए जो हमें नेहा तक पहुंचाते है जी मंकर्श, कमरे की तलाशी कायान कारूँ भाई तरह थाइकि रही हो लेकि वोगे आईए कि अ euro अब को क्या लगता है नेहा किसी बात को लेके परैशान थी जिंतित थी आ नेहाने खुद तो अपने परैशानी के बारे में कभी नहीं बताया लेकिन Χुँ उसकी तो आपको क्या लगता है किस बात को लेके निहा परिशान थी क्या वज़े थी उसकी परिशानी की बिटा, निहां बड़े-बड़े सपने लेकर मुंबई शहर गए थी, उसमें कुछ बंद दिखाने का होसला था, इसलिए जब उसने कहा कि वो हमेशा हमेशा के लिए वापीस आ रही है, तब भी मैं समझ गए थी कि ज़रूर कुछ हुआ है जिसकी वज़े से पेरी बेटी की सोच, अच्छानक इस तरह बदल जाएगे. सर, आपंगर. सर, यहां काओर कीजिए, सुमित ने नेहा के लिए एक बर्ट्डे कार्ट भीया था. सर, सुमित नेहा एक दूसरे को पहले से जानते थे, और शाहिद इनके बीच, नेकल, इसकार्ट को पड़के तो यही लगता है, कि उन दोनों के बीच कोई ना कोई चकर तो जरूर था. सर, सर, उस हट्डी की फोरंसिक रिपोर्ट जो हमें उस बुज़र्ग आदमी के घर पे मिली थी, वो नेहा की तो है? वो सकता है. नेकल, नेहा का हैर प्रश उठालाओ. नेहा के बाल का डियाने टेस्स करवाते हैं, पता चल जाएगा कि वो हट्डी नेहा की है की नहीं है क अरे बिलकुल टेंशन मत लिए, सब सही है. यह अपको बाद में फोन करता हूँ. सर. तुम एक C.I.D. ओफिसर हो. एक C.I.D. ओफिसर! समझे! और C.I.D. ओफिसर वही काम करता है, जो अपने देश हैं, या फिस समाज के हित्त में होता है. सर, मैं समाज के लिए सूचता हूँ सर. बस! या अपने आप से कहो, या फिर उन से कहो, जिन के लिए तुम ये सब कर रहे हो. पूछो अपने से, कि क्या तुम वही काम कर रहे ह हैं, जो अपने देश के हित्मे हैं, जा फिर इसके पीछे कोई और साजिश है. हम? सर. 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 नेहा के बाल की डियने रिपोट आगी सर. क्या पता चला? सर. नेहा के बाल का डियने और वो हड़ी जो रावल ने बेची थे उसका डियने. दुनों मैच हो गए सर. दुनो सुमित के ओफिस से पता चला है कि सुमित अक्सर काम के सिलसिले में पूनी जाया करता था. और शायद वहीं उसकी नेहा के साथ दोस्ती और गहरी हो गई. तो फिर हुआ ये होगा कि नेहा पीछे पड़ी होगी सुमित के. मुझसे शादी करो, मुझसे शादी करो. और फिर उससे छुटकारा पाने के लिए सुमित ने नेहा को खतम कर दिया. सुमित, इस सुमित की नाटक से पर्दा हटाने का वक्त आ गया है. जी, आप लोग? आप कहीं जॉगिंग वोगिंग पर जा रही हैं, क्या हो दिता जी? जी नहीं, बस ऐसे टहलने जा दी थी. इच्छा, सुमित कहा है अजरा पुलाई? सुमित तो घर पर नहीं है. कहीं आप जूट तो नहीं बोल रहे हैं? भला, मैं आप लोगों से छूट क्यों बोलूँगी? पर आप लोग सुमित को क्यों ढूँड रहे हैं? बोट जल्द पता चल जाएगा. श्रया, बीनित, अच्छी तरीके से गर की तलाशी लो. लेकिन आरे, आप लोग पेले इस घर की तलाशी ले चुके हैं, तो अभी दोबारा? क्योंकि इस बार हमें य भूनी? यह सब आप क्या कह रहे हैं? आपको याद है, नेहा गायब हो चुकी है? हाँ, मुझे पता है, मगर सुमित का इन चीजों से क्या लेना देना है? क्योंकि वह गायब नहीं है, उसका खुन हुआ है, और सुमित ने मारा है उसे. सुमित नेहा का खुन किया? यह सब आप क्या क्या रहे हैं? क्या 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 है? नेरे पती किसी का खुन नहीं कर सकते हैं. सार्ट! आपनेट! सार्ट, नीचे आया प्लीज. आपनेट! सार्ट! यह देखे सार्फ. सार्ट! इतना सारा खुन? सार लगता है कि नेहा की लाज के टुकडो को यहीं पर अखा गया होगा. यह सब क्या है? भई तो हम आपसे पूछना चाहते हैं. क्या है यह सब? कुछे कैसे पता होगा? मैंनी चानती कि यह सब यहां कैसे आया? एक लड़की नेहा जो आपके घर में पेंगेस के तौर पे रहती है. आपकी सबसे अची सहिली है, वो अचाना गायब हो जाती है, आपको कुछ पता नहीं चलता. सर, लेकिन… उदिता? उदिता? अड़े, आये, सुमित जी, आप कही इंतजार कर रहे थे हम लोग? आप लोग फिर से? बस, आखरी बार आपके घर पे, इसके बाद तो जेल में ही मुलाकात होगी आपसे. जेल में? यह क्या कह रहे हैं आप? सच कह रहे हैं, निया का बेदर्दी से खून कर दिया, और आप भोली बन रहे हो? क्या? निया का खून हो गया? यह क्या कह रहे हैं आप? मैं क्यू उसे मारूँगा? वो तो मेरी अच्छी दोस्ती. तोस्ती पर जब प्यार कर लंग चड़ता है ना, तो जिन्दगी में तूफान आजाता है. देखें, जैसे आप सोच रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है. मिस्टर सुमित, तुमने जो निया को प्यार बरा ग्रीटिंग बेजा था, वो हमारे हाथ लग चुका है. सुमित, क्या बोल रहे हैं? कौन से गीटिंग कार्ड के बात कर रहे हैं ये लोग? ओधिता, इन पर विश्वाद मत करो, ये लोग जूट बोल रहे हैं. अगर ये लोग जूट बोल रहे हैं, तो तुम्हारे पसीने क्यो छूट रहे हैं? सर, सर ये लेखिए, अंदर से ये नर्स के कपड़े मिले नर्स के कपड़े? ना तो ये नर्स हैं और आप नर्स हैं सुमिट जी तो फिर ये नर्स के कपड़े कौन पहनता है? बूल गया भी नित? राहूल के खूनी ने भी नर्स के कपड़े पहने हुए थे सर और तो और ये मार्शलार्ट के कपड़े भी मिले हैं, ब्लाक बेल्ट के साथ, ओ, तो आप मार्शलार्ट भी जानते हैं, ने सर मैं मार्शलार्ट नहीं जानता, वो तो उधिता जानती है, उधिता जी, आप मार्शलार्ट जानती है, और एक मार्शलार्ट जानने वालाई राहुल की इतनी बेदर्दी से गर्दन मरवर सकता था उधिता, नुखो! खेल कूत का टाइम खतम हो गया क्यों हो किया यह साथ? नेहा और मैं बहुत अच्छे दोस्ते इसलिए नेहा जब पूरे से मुंबई आई तो मैंने उसे अपने घर पे रहने दिया और बदले में उसने क्या दिया? उससे मेरा पती चीन लिया फिलाश कहा है, नेहा की? पीछे, कार्डेन बे दफनाही हुई मुझे ऐसा लगता है कि कि इस घर में जो आवाज है, वो, नेहा की आत्मा की है आत्मा की नहीं, तुम्हारे अंतरआत्मा की आवाज है तुम्हारा गिल्ट आप मगलानी तब तक परिशान करते रहेंगे जब तक तुम्हारे किये की सजा तुम्हे नहीं मिल जाती शायद भासी होगी तुम्हें झाल